Hello friends, आज मैं आपको सिंगल सप्लाई और डुअल सप्लाई 7812, 6912 या 7815, 7805, 6905, 7818, 6918 या 7824, 6924 से कैसे बनाते हैं और इन आईसीयों को मैक्सिमम कितने वोल्ट तक हम दे सकते हैं, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे और इसका सर्किट कैसा होता है वो भी हम आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये एक ट्रांसफार्मर दिखाया गया है जो कि आप जैसा भी रिक्वायरमेंट, ये जो आईसी है फ्रेंड्स, अगर 78.5 चाहिए तो लगभग मिनिमम इसको हम 1.5 से 2 वोल्ट ज़्यादा देंगे तभी हमें आपको रेगुलेट सप्लाई मिलेगी। ऐसा नहीं है कि 78.5 लगाएंगे हम और 5 वोल्ट ही देंगे तो ये लगभग आउटपुट में 4 ही वोल्ट देगी, यानी कि 1 से 1.5 वोल्ट या 2 वोल्ट हमें इसको ज़्यादा देना पड़ेगा। ये सिंपल एक ट्रांसफार्मर है, इसको हमने डीसी बना दिया है। ये डुअल सप्लाई का सर्किट आप देख रहे होंगे। और 7812 7812 की 1 नंबर पिन इन होती है, 2 नंबर पिन ग्राउंड होती है, 3 नंबर पिन आउट होती है। तो इसमें इनमें हमने एक कैपेसिटर लगाया हुआ है 1000 माइक्रोफैराड और एक हम ये पीएफ लगाएंगे जिससे कि डीसी को पूरी तरह से फिल्टर करने के लिए। इसी तरह 6912 लगाएंगे। 6912 में आप फ्रेंड्स देखिए, 6912 में थोड़ा कनेक्शन जो होते हैं अलग होते हैं। इसका पहला नंबर 6912 में पहला, दूसरा नंबर इनपुट होता है, तीसरा नंबर आउटपुट होता है, यानी 7812 से इसके पिन कनेक्शन अलग होते हैं। तो माइनस सप्लाई है, माइनस सप्लाई में यानी कि 2 नंबर इसका इन है, 1 नंबर इसका ग्राउंड है 6912 का, और 3 नंबर इसका आउटपुट है, यानी 3 नंबर दोनों की ही आउटपुट होती है। 2 और 1 में इसमें अंतर है। यहाँ भी हम 1000 माइक्रोफैराड और जैसी रिक्वायरमेंट हो, अगर 7812 आप यूज़ कर रहे हैं तो 25 वोल्ट का लगाएंगे और अगर 7824 का यूज़ कर रहे हैं तो लगभग 35 वोल्ट का कैपेसिटर लगाएंगे और 78.5 का यूज़ कर रहे हैं तो 16 वोल्ट का भी कैपेसिटर लगा के हम काम चला सकते हैं। दोनों की पिन मैंने यहाँ दी हुई है। 6912 में आप देख रहे होंगे 1 नंबर ग्राउंड है, 2 नंबर इन है, 3 नंबर आउट है। उसी तरह 7812 में आप देख रहे होंगे 1 नंबर इन है, 2 नंबर ग्राउंड है, 3 नंबर आउट है। ये फ्रेंड्स यहाँ हम देख लेते हैं 78.5 के वोल्टेज। 78.5 में फ्रेंड्स हम देख रहे हैं यहाँ पर मिनिमम इसको हमें 7 वोल्ट देने हैं और मैक्सिमम इसको 20 वोल्ट दे सकते हैं। इसी तरह 78.6 है, 78.6 को हमें लगभग 8 वोल्ट मिनिमम और मैक्सिमम 20 वोल्ट दे सकते हैं। इसी तरह 78.8 है, 10.5 वोल्ट मिनिमम और मैक्सिमम 23 वोल्ट तक दे सकते हैं। 78.9 में 11.5 से 24 वोल्ट दे सकते हैं। 78.12 में 14.5 से 27 वोल्ट मैक्सिमम दे सकते हैं। 78.15 में 17.5 वोल्ट से मैक्सिमम 30 वोल्ट दे सकते हैं। 78.18 में 20 वोल्ट, 20 20.5 वोल्ट से 33 वोल्ट मैक्सिमम दे सकते हैं। और 69 7824 में 26.5 वोल्ट से और 39 वोल्ट यानी कि 39 वोल्ट मैक्सिमम दे सकते हैं। कभी कभी हम गलती ये करते हैं, 78.5 हमने लगा दी और हम क्या करते हैं 20 वोल्ट से इसको ज़्यादा दे देते हैं, पता होता नहीं है, तो आईसी हमारी ख़राब हो जाती है। तो इस बात का विशेष ध्यान दें कि अगर हम 78.5 लगा रहे हैं तो 7 वोल्ट मिनिमम दें और मैक्सिमम वोल्ट 20 वोल्ट से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, क्योंकि 20 वोल्ट से ज़्यादा होंगे तो ये आईसी ख़राब हो जाएगी। इस बात का विशेष ध्यान दें। तो सर्किट फ्रेंड इसका बिल्कुल सिंपल होता है, ये आप देख ही रहे हैं। और फ्रेंड्स ये लगभग 800 मिली एम्पियर तक आउटपुट करंट दे सकती है और कंपनियां तो क्लेम करती हैं 1 एम्पियर तक, लेकिन ये 800 मिली एम्पियर तक ही करंट आउटपुट दे सकती है मैक्सिमम। और अगर 100-150 मिली एम्पियर करंट लेना होता है तो इसमें हीट सिंक की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन अगर हमें 800 मिली एम्पियर या 500-600 मिली एम्पियर करंट लेना होता है तो इसको हमें हीट सिंक पर लगाना चाहिए। विदाउट हीट सिंक के ये आईसी बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती है, इस बात का विशेष ध्यान दें। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो और कुछ सीखने को मिला हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you very much.